जपान, 1943, आबशेरी प्रिजन, फॉल्सली इंप्रिजन योशे शिरातोरी फ्रस्टेशन में अपने हैंडकफ्स को तोर देता है प्रिजन गार्स के सामने और कहता है मैं यहां से इस्केप करके दखाऊंगा After this incident योशे शिरातोरी को specially made handcuffs में tie-up किया जाता है इन handcuffs को दो घंटे लगते open करने में ये किया जाता था once a week so that योशे शिरातोरी बात ले सके बाकी टाइम he was tied up but the question is how did he escape then so जब भी योशे शिरातोजी को मिस्सूपास फूड मिलता था वो थोड़ा सा सूप सेव करके अपने हैंडकॉफ्स पर और डोर की विंडो पर स्प्लैश करता रहता था जिसकी वज़े से कुछ टाइम बाद रश्ट की वज़े से उसने कफ्स और डोर विंडो को निकाल दिया फिर उसने अपने शोल्डर को डिस्लोकेट किया और क्रॉल कर गया विंडो से और इस तरह he escaped from अबशीरी प्रिजर